Hmm hello and welcome dear student to the amazing class, जिसमें आज हम ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के सारे रिएक्शंस कवर करने वाले हैं। आपने मोजिंगो का नाम सुना होगा, कुछ मोगैम्बो टाइप सा साउंड हो रहा है और मोगैम्बो ही है वो मोजिंगो रिएक्शन। ऑक्सीजन गायब हो जाएगा और वो वाली रिएक्शन मैं आपको कराने वाला हूं। फिर आपने ये भी रिएक्शन देखा होगा डाइबल एच जिसमें हो। अब ये डाइबल एच क्या होता है वो भी आज हम पढ़ने वाले हैं। अच्छा, उसके बाद वुल्फ किश्नर के बारे में अपन ने पढ़ रखा जरूर है, लेकिन वापस पढ़ेंगे। उसी तरह मेरे प्यारे दोस्त क्लेमेंशन के बारे में अपन ने पढ़ रखा जरूर है, लेकिन वापस आज अपन देखने वाले हैं। इससे पहले कि मैं इस चैप्टर को स्टार्ट करूं, और कल हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन का लेक्चर नंबर वन स्टार्ट होगा। अगले तीन दिन के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड अमाइन हमारा फिनिश हो जाएगा। और आपने अगर वो खुशखबरी नहीं सुनी है तो खुशखबरी जाके इसी चैनल पे सुन लेना, जो मैंने बोर्ड के कैंसिलेशन या बोर्ड के पोस्टपोनमेंट पे बताया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने अमेजिंग सेशन को। इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, आपको मैं बता देना चाहता हूं, if you are a 2022 aspirant, कान खोल के ध्यान से सुनिए। अगर आप 23 के एस्पायरेंट हैं, बेटा टेंथ बोर्ड कैंसिल हो चुका है, अब आप उसको भूल जाइए, मोह माया से बाहर निकलिए। टेंथ का मार्क्स वैसे भी कहीं नहीं पूछा जाएगा, उसके बाद कहीं नहीं, लाइफ में किसी काम का नहीं आएगा। दैट्स टेंथ का marksheet is just a date of birth certificate, that's it. आप सिंपल वहां से ही मेडिकल और इंजीनियरिंग की तैयारी करना चालू कर दीजिए। If you are preparing for IIT mains, chemistry जरूरी है, मैं हूं ना। और अगर आप मेडिकल के लिए तो मैं तो हूं ही ना। तो आपको बाहुबली कोड लगा के सब सीधा सीधा सब्सक्रिप्शन ले लेना है साल भर का, और अमेजिंग वे में इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से एजुकेशन में बिना कोई कॉम्प्रोमाइज किए हुए पढ़ सकते हैं, वो भी कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से। चलिए, तो आप सब्सक्रिप्शन ले लेना, बाकी आप समझदार हो। और ये चाइना चल नहीं रहा है आज, ठीक है ना, अभी तो चला था, कुछ तो जादू नहीं हो रहा है यहाँ पे। चलिए, हाँ अभी भी, हाँ अब चलने लगा वापस, ठीक है। तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो यहां पे आपको बेटा पर्सनल गाइडेंस मिलता है, ठीक है ना। You will get a personal guidance, आपके ऊपर खास ख्याल रखा जाता है, ठीक है। और ये गाइडेंस आप 12 मंथ्स 22 वाले ले सकते हैं, और अगर आप 2023 के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर go for this 24 month subscription. खास बात यह है कि अभी अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो 3 मंथ्स की सब्सक्रिप्शन एक साल वाले सब्सक्रिप्शन पे फ्री मिलती है, ठीक है ना। आप अपने आप आप देख ही रहे हो कोरोना में कब एक्सटेंड हो जाएगा, कब क्या हो जाएगा पता नहीं है, ठीक है ना। ऑफलाइन क्लासेस का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि देख लो लॉकडाउन वापस वैसे ही सिचुएशन हो रहा है।
चलिए तो बेटा पढ़ाई में डिले ना हो, क्योंकि लॉकडाउन एक साल, दो साल, तीन साल में खत्म हो जाना है। ये कोरोना कितना चलेगा मैक्सिमम भाई, साइंटिस्ट दिन रात लगे पड़े हैं, कुछ ना कुछ ऐसा स्टेबल चीज जरूर आएगा। वैक्सीनेशन से उतना प्रॉपर अभी नहीं हुआ है, लेकिन हाँ वो भी हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्त, हमने रिडक्शन पढ़ रखे थे कल। कल मैंने रिडक्शन आपको कराया था H2 निकल के बारे में, क्या कराया था क्या बोलिए हाँ। कल मैंने बेटा रोजनमंड के बारे में कराया था, बोलिए हाँ। कल मैंने मेंडियस रिएक्शन के बारे में भी बताया था और स्टीफन रिएक्शन यहां तक करा दिया था। मेंडियस रिएक्शन के लिए बेटा SnHCl ले रहे थे, मेंडियस रिएक्शन के लिए मैं टिन और हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले रहा था। कोई मुझे बता सकता है स्टीफन रिएक्शन में क्या हो रहा था? बेटा स्टीफन रिएक्शन भी एग्जैक्टली सिमिलर है, बस ध्यान ये रखना है कि इसमें Sn plus two में होता है। क्योंकि यहां पे Sn है तो यहां पे two two equivalent of H2 generate हो रहा था, क्योंकि Sn से Sn plus four में जाना है, फोर इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, फोर इलेक्ट्रॉन से two molecule of H2, and similarly plus two से प्लस फोर जाना है तो केवल वन मॉलिक्यूल या one equivalent of H2 release होगा। ठीक है, रोजनमंड रिडक्शन के बारे में मैंने बताया था कि ये पार्शियल रिडक्शन करता है। रोजनमंड रिडक्शन के बारे में मैंने बताया था कि ये पार्शियल रिडक्शन करता है। ठीक है, बात बाकी अपन ने H2 निकल के बारे में तो ऑलरेडी पढ़ ही रखे हैं। ठीक है, क्लियर है। अब यहां से बेटा हम और अमेजिंग तरीके से आगे मैं आपको लेके जाने वाला हूं, और अमेजिंग तरीके से आगे आपको लेके जाने वाला हूं। सुनिएगा, मेरे पास LAH है, मेरे पास SBH है, मेरे पास डाइबल H है और मेरे पास ये ब्लैंक रिडक्शन है। और ये सारी चीज हम पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम वुल्फ किश्नर, क्लिमेंसन और रेड फास्फोरस HI और मोजिंगो आज हम खत्म करेंगे। चलिए, ये सारे क्या है, LAH क्या है, SBH क्या है, डाइबल H क्या है और फिर ये ब्लैंक रिडक्शन क्या है, एक एक करके पढ़ते हैं। रिडक्शन बाय मेटालिक हाइड्राइड्स, अगर आपके पास मेटल के साथ हाइड्रोजन दिख जाए, क्या दिख जाए, मेटल के साथ हाइड्रोजन, तो वो मेटालिक हाइड्राइड्स कहलाते हैं। मेटल के साथ हाइड्रोजन दिख जाए तो वो क्या कहलाते हैं दोस्त, मेटालिक हाइड्राइड्स। और सुनिए, ये जो मेटालिक हाइड्राइड्स हैं, they are reducing agent, ये रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। अब सबसे पहली बात कि ये रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, अब सबसे पहली बात कि ये रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है। रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब जो H minus release करे, जो H minus release करे, हाइड्राइड आयन रिलीज करे। आप देख सकते हैं ये क्या है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये रिड्यूसिंग एजेंट है। पता है क्यों? क्योंकि ये H minus release करता है। ये सोडियम बोरोहाइड्राइड NaBH4, ये रिड्यूसिंग एजेंट है, क्यों? क्योंकि ये H minus release करता है। सुनिएगा गौर से, ये हमारे पास लिथियम का L, इसका एल्यूमिनियम का A और इसको H, इसीलिए शॉर्ट फॉर्म इसको LAH भी लिखा रहता है। एग्जामिनेशन में ये डायरेक्टली शॉर्ट फॉर्म भी लिखा आ सकता है और ऑलरेडी आ भी चुका है। उसी तरह ये सोडियम का S, बोरो का B और हाइड्राइड का H, ये SBH ये शॉर्ट फॉर्म एग्जाम में आ चुका है, ये आपको ध्यान रखना है। SBH sodium borohydride को बोलते हैं और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड LAH को बोलते हैं।
क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। Why metallic hydride is reducing, I already described it. चलिए अब इसका मैं स्ट्रक्चर दिखा देता हूं। तो स्ट्रक्चर होता है, लिथियम क्या है, क्या ग्रुप नंबर वन का है? तो ग्रुप नंबर वन पे कौन सा चार्ज आता है? ग्रुप नंबर वन पे मेरे प्यारे दोस्त प्लस वन चार्ज आता है। क्या मैं एल्यूमिनियम हाइड्राइड पे माइनस चार्ज डाल सकता हूं? देखिए ग्रुप नंबर वन पे प्लस वन का चार्ज है और एल्यूमिनियम हाइड्राइड पे माइनस वन का चार्ज है। यही होता है मेरे पास LAH। सिमिलरली NaBH4 में भी आप अगर देखो तो सोडियम भी क्या प्लस वन ग्रुप नंबर वन का है, तो सामने वाला क्या न्यूट्रल रहने के लिए माइनस वन शो करेगा? अरे बोलो हां अगर करेगा तो। अब चलिए अब इसका मैं स्ट्रक्चर बता देता हूं। तो एल्यूमिनियम जो है वो चार बॉन्ड बना रहा है, बना सकता है। क्यों? थर्ड पीरियड का एलिमेंट है तो ज्यादा बना सकता है। उसी तरह बोरोन भी चूंकि वैकेंट और पी ऑर्बिटल है तो वो चार और बॉन्ड बना सकता है। तो देखिए लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का स्ट्रक्चर और similarly sodium boron hydride, sodium borohydride का स्ट्रक्चर। लिथियम प्लस तो बाहर रहेगा, एल्यूमिनियम के चार बॉन्ड बन रहे हैं, और उसी तरह Na plus तो बाहर रहेगा, बोरोन के चार बॉन्ड बन रहे हैं। यूजुअली एल्यूमिनियम प्लस थ्री में एग्जिस्ट करता है ना, बोरोन यूजुअली प्लस थ्री में एग्जिस्ट करता है ना, ग्रुप नंबर थर्टीन यूजुअली प्लस थ्री में एग्जिस्ट करता है ना, लेकिन यहां तो चार चार बॉन्ड बन रहे हैं। तो भाई साहब एक एक H minus के फॉर्म में रिलीज होता है, एक एक जो है H minus के फॉर्म में रिलीज होता है, और चूंकि H minus release करता है इसलिए ये रिड्यूसिंग एजेंट कहलाते हैं। अरे भाई क्लियर है बिल्कुल। नेक्स्ट अब देखिएगा मेरे पास ये भी H minus release करता है, अब ये भी देखा, और फिर ये भी H minus release करता है। अब कंपटीशन हो जाएगा कि कौन ज्यादा रिलीज करता है। भाई ये भी H minus release कर रहा है, ये भी रिड्यूसिंग एजेंट है, ये भी H minus release कर रहा है, ये भी रिड्यूसिंग एजेंट है। अब कंपटीशन हो जाएगा कि कौन ज्यादा रिलीज करता है। अब सुनिएगा बड़े गौर से बताऊंगा, रटना मना है। ये देखिए एल्यूमिनियम थर्ड पीरियड का है क्या और हाइड्रोजन वन एस का है क्या, तो LAH के अंदर three P one S overlap होता है, LAH के अंदर थ्री पी वन एस overlap होता है। बहुत अच्छी बात मेरे प्यारे दोस्तों, और सीखिए ये, हाँ ये जो सोडियम बोरोहाइड्राइड है, सोडियम, सोडियम से कौन सा है ये, सॉरी बोरोन, बोरोन कौन सा टू पी ओवरलैप है और हाइड्रोजन का वन एस ओवरलैप है। भाई यहां की अगर बात करूं तो three P one S overlap है, यहां की बात करूं तो two P one S overlap है। आपको chemical bonding के नॉलेज से ये पता होगा कि ये ज्यादा स्ट्रांग बॉन्ड है, दोनों छोटे साइज हैं, ओवरलैपिंग अच्छी है, बॉन्ड स्ट्रांग है। यहां साइज डिफरेंस ज्यादा हो गया, ओवरलैपिंग अच्छा नहीं होगा, बॉन्ड वीक हो जाएगा। यही चीज यहां पे लिखा हुआ है। भाई चूंकि इसका बॉन्ड वीक है इसलिए जल्दी टूट जाएगा, इसलिए जल्दी हाइड्रोजन दे देगा ना, इसलिए H माइनस इजीली रिलीज कर देगा। LAH H minus को ज्यादा आसानी से रिलीज कर पाता है क्योंकि इसका बॉन्ड वीक है, टूट जाएगा।
ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है। और एसबीएच में स्ट्रांग बॉन्ड है तो बॉन्ड टूटेगा नहीं, टूटेगा नहीं तो हाइड्रोजन रिलीज नहीं होगा, और हाइड्रोजन रिलीज नहीं होगा तो ये एक वीक रिड्यूसिंग एजेंट है। ये इट रिलीजेस हाइड्रोजन इजीली। ये देखिएगा एलएच में ये हाइड्रोजन जल्दी रिलीज कर देता है और ये हाइड्रोजन जल्दी रिलीज नहीं करता है, it do not releases hydrogen. चूंकि ये हाइड्रोजन रिलीज कर देता है मेरे प्यारे दोस्तों, क्या मैं बोल सकता हूं ये एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, ये एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। क्यों? H माइनस फटाफट रिलीज करेगा, क्यों? क्योंकि वीक बॉन्ड है। सिमिलरली ये एक वीक रिड्यूसिंग एजेंट है मेरे प्यारे दोस्त। बोलिए हां समझ आ गया तो ठीक है ना। Khushi Anand, that is not in the, वैसे हॉफमैन के बारे में हमने पढ़ा रखा है कहां पे, हाइड्रोकार्बन चैप्टर में, ठीक है खुशी, यस। नेक्स्ट अब आइए, तो इसलिए यह ध्यान रखेंगे कि एलएच ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। नेक्स्ट आते हैं एलएच के बारे में और सॉरी एलएच के बारे में और कहानी सुनते हैं बेटा। It reduces all functional group, ये सारे फंक्शनल ग्रुप को रिड्यूस कर देगा एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अल्कोहल। दुनिया जहान के जितने भी फंक्शनल ग्रुप हैं सबको रिड्यूस कर देता है, लेकिन अल्कोहल को नहीं रिड्यूस करता है। बस जो हमारा एसबीएच है, जो हमारा एसबीएच है वो केवल और केवल तीन फंक्शनल ग्रुप को रिड्यूस करता है, अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड। जो हमारा एसबीएच है वो केवल और केवल तीन फंक्शनल ग्रुप को रिड्यूस करता है, अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड। ये अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है इसलिए सारे के सारे रिड्यूस कर देता है अल्कोहल छोड़ के। और ये वीक रिड्यूसिंग एजेंट है तो केवल तीन को रिड्यूस करता है, अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड। बात समझ में आ गई अच्छे से? यस, हाँ भाई। चलिए नेक्स्ट आपके स्क्रीन पे आता है दोस्त यहां पे, it reduces all the polar bonds. देखिएगा बड़े गौर से, ये बड़े गौर से देखिएगा कि it reduces all the polar pi bonds. Polar pi bond का मतलब मेरे प्यारे दोस्त, पोलर पाई बॉन्ड का मतलब होता है सी डबल बॉन्ड ओ। ये पोलर पाई बॉन्ड है, अगर मैं सी डबल बॉन्ड सी बोलूं तो देखो दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, नॉन पोलर पाई बॉन्ड हो गया। ये मेरे पास पोलर पाई बॉन्ड है और ये मेरे पास नॉन पोलर पाई बॉन्ड है। तो एलएच जो होता है वो सारे पोलर पाई बॉन्ड को रिड्यूस कर देगा एक्सेप्ट अल्कोहल। जैसे, जैसे ऑक्सीजन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है, जैसे ऑक्सीजन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है तो उसको वो अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा।
ऑक्सीजन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। अगर मान लीजिए सी ट्रिपल बॉन्ड एन हो, वो भी तो पोलर पाई बॉन्ड है, तो उसको अमाइन में कन्वर्ट कर देगा, NH2 में कन्वर्ट कर देगा। नाइट्रोजन वाले को वो अमाइन में कन्वर्ट कर देगा। या फिर जहां पे अमाइड हो, ऑक्सीजन भी हो और नाइट्रोजन भी हो, उसको भी अमाइन में कन्वर्ट कर देगा। अभी इसके एग्जांपल्स मैं बता दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। It reduces cinnamic pi bond. Cinnamic pi bond बता रखा है भाई, सिनामिक एसिड बता रखा था ना। सिनामिक पाई बॉन्ड ये होता है, पीएच से बगल वाले कार्बन को सिनामिक कार्बन बोलते हैं और इससे जुड़ा हुआ डबल बॉन्ड हमारा सिनामिक डबल बॉन्ड है। तो देख लीजिए ये हमारे पास सिनामिक डबल बॉन्ड को रिड्यूस करता है और ये कंजुगेटेड डबल बॉन्ड को रिड्यूस करता है। रेजोनेंस में आपने कंजुगेशन वगैरह देख रखा है, ठीक है। ये सिनामिक दिख रहा है आपको, this is cinnamic pi bond. LAH जैसे ही आप डालोगे ये सिनामिक पाई बॉन्ड को भी रिड्यूस कर देता है। मतलब फंक्शनल ग्रुप तो है ही सही, एल्कीन को भी रिड्यूस कर रहा है, लेकिन कौन से एल्कीन? सिनामिक वाले एल्कीन को रिड्यूस कर रहा है, सिनामिक वाले एल्कीन को रिड्यूस कर रहा है। और देखिए एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड अल्कोहल का फॉर्म ले लिया, एल्डिहाइड जो है वो अल्कोहल में रिड्यूस हो ही जाएगा क्योंकि सारे के सारे फंक्शनल ग्रुप को रिड्यूस करता है। बोलिए क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है ना? यस। नेक्स्ट आइएगा, जैसे मेरे पास ये एसिड हैलाइड है। अब एसिड हैलाइड में मुझे दिख गया कि LAH है। भाई LAH अल्कोहल छोड़ के सबको रिड्यूस करता है, इसको भी रिड्यूस करेगा, बिल्कुल करेगा। अब इसको रिड्यूस करेगा कैसे करेगा बताइए, इसको रिड्यूस करेगा कैसे करेगा? तो ये जो कार्बोनिल है इसको अल्कोहल बना देगा, क्योंकि सी डबल बॉन्ड ओ को अल्कोहल में बनाता है। तो देख लीजिए अल्कोहल बना देगा भाई, कुछ भी हो ये अल्कोहल में बना देगा, सी डबल बॉन्ड ओ वाले को अल्कोहल में बनाएगा, सिंपल कहानी। और अगर नाइट्रोजन आ गया तो अमाइन में कन्वर्ट कर देगा, सी डबल बॉन्ड ओ आ गया तो अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। देख लीजिए रिडक्शन हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आइए, ये मैकेनिज्म, मैकेनिज्म देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं। आइए मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म ऐसे इंपॉर्टेंट नहीं है, फटाफट बता देता हूं। देखो LH क्या रिड्यूस करे, H माइनस देगा, H माइनस जाके यहां पे अटैक कर देगा। क्यों? क्योंकि कार्बन पे है डेल्टा प्लस, यहां पे है डेल्टा माइनस। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। माइनस को प्लस चाहिए, प्लस पे जाके अटैक कर गया। देखिए अटैक करके ये बन जाएगा क्या, जब अटैक करेगा तो कार्बन के बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, नहीं तो पांच बॉन्ड हो जाएगा। तो देखिए कार्बन का बॉन्ड तोड़ के यहां पे O माइनस बना दिया। जब O माइनस वापस रिटर्न आएगा तो chlorine will leave as a leaving group, chlorine will leave as a leaving group, तो क्लोरीन लीव कर जाएगा, R C double bond OH बन गया। मेरे पास फिर से LH है, LH फिर से बेटा H माइनस रिलीज करके फिर से यहां पे जाएगा, फिर से O माइनस बनेगा, देख लीजिए। यस, मेरे पास वाटर भी लिया हुआ है, LH OH LA LiAlH4 जो रिडक्शन है उसमें वाटर भी लिया हुआ है, तो जब वाटर से क्या बन जाएगा, OH बन जाएगा, देख लीजिए।
तो मेरे पास क्या बना, मेरे पास क्या बना मेरे प्यारे दोस्त, मेरे पास अल्कोहल बन चुका है क्या, मेरे पास अल्कोहल बन चुका है क्या? सिंपल आप ध्यान रखिए, जब भी आपके पास एसिड हैलाइड हो तो ये लिविंग ग्रुप की तरह लीव कर जाएगा और ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। लिविंग ग्रुप की तरह लीव करेगा, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आइए, यहां पे ये कंडीशन आपके पास है। ये क्या है आपके पास? ये मेरे पास एस्टर है। आपको पता है OR एक लिविंग ग्रुप होता है, आपको यह भी पता है OR एक लिविंग ग्रुप होता है। यस, OR एक लिविंग ग्रुप होता है मेरे प्यारे दोस्त। क्या ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा? क्या ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा? RCH2OH दिख रहा है, ये तो लिविंग ग्रुप की तरह लीव कर जाएगा। देख लीजिए, देख लीजिए, बहुत सही है। यस, अब देखिएगा NaBH4, ये क्या है? ये SBH ही तो है। SBH केवल अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड से, एसिड हैलाइड से रिएक्ट करता है। अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड के हैलाइड से रिएक्ट करता है, बाकी किसी से रिएक्शन नहीं देता, एस्टर से रिएक्शन नहीं देगा। कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, अच्छा स्लो करें, अरे यार आप लोग स्लो स्लो कर देते हो, चलो ठीक है, कमेंट्स में बता सकते हैं मुझे, ठीक है ना। यस, SBH है। चलिए नेक्स्ट आते हैं दोस्त, ये रही एनहाइड्राइड। एनहाइड्राइड में अगेन ये वाला लिविंग ग्रुप आपको दिख रहा है क्या? यस, और लिविंग ग्रुप दिख रहा है तो ये अल्कोहल लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा है, this is alcohol, RCH2OH alcohol left hand side में दिख रहा है, बिल्कुल सही है। उसी तरह मेरे प्यारे दोस्त, उसी तरह राइट हैंड साइड में ये अल्कोहल दिख रहा है, तो दो मोल्स ऑफ अल्कोहल बनेगा क्या? Two moles of RCH2OH बन, बनता हुआ दिख रहा है क्या? इस कार्बोनिल को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, एक कार्बन का कार्बन, ये हो गया, देख लीजिए टू मोल्स ऑफ अल्कोहल बन रहा है, क्लियर है। नेक्स्ट आइए, ये SBH है। SBH केवल अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड से रिएक्शन देता है, बाद बाकी से रिएक्शन नहीं देता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, क्लास की टाइमिंग चेंज करें, सोच रहा हूं मैं भी, सोच रहा हूं मैं भी, काफी मेरे पास कमेंट्स भी आ रहे हैं तो इस पे विचार कर रहा हूं, करता हूं एक दो दिन में करता हूं, ठीक है। यस, नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्त यहां पे आते हैं, यहां पे आते हैं, यहां ये बेटा, ये क्या है मेरे पास? कीटोन। कीटोन तो बेटा LH तो देगा ही ना, LH अल्कोहल छोड़ के सबको रिड्यूस करता है, तो ये कार्बोनिल की जगह OH लग जाएगा, तो R कार्बन पे OH और फिर R, R कार्बन पे OH और फिर R, तो बेटा कार्बन की वैलेंसी पूरी करेगी RCHOR। भाई NaBH4 एल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड से रिएक्शन देता है, तो कीटोन है तो रिड्यूस कर देगा, रिड्यूस करके अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। Two degree ketone, two degree alcohol, two sorry ketone two degree alcohol से बनता है, कीटोन टू डिग्री अल्कोहल से बनता है। क्लियर? ठीक है, ठीक है, ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलिए नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट कहानी आइए।
भाई यहां पे देखिएगा ये हमारे पास क्या है, अगेन कीटोन, और अगर कीटोन है तो LAH भी देगा और SBH भी देगा। लेकिन ध्यान रखें LAH पहले हम वाटर ले रहे थे तो बड़े आसानी से आंसर आ रहा था, और SBH ले रहे थे, इस बार SBD है, हाइड्रोजन ये ड्यूटेरियम है। तो इन क्वेश्चंस के लिए आपको मैकेनिज्म ध्यान रहना चाहिए। मैकेनिज्म मैंने अभी अभी आपको समझाया है, वापस बता रहा हूं, देखिएगा ये मेरे पास कीटोन है, ठीक है, क्या यहां पे डेल्टा प्लस दिख रहा है कार्बन पे? सबको दिख रहा है डेल्टा प्लस, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, यहां माइनस तो यहां प्लस, बहुत अच्छा। LAH में H माइनस रिलीज होगा और वो H माइनस क्या यहां पे आके अटैक हो जाएगा, क्योंकि माइनस को प्लस से जोड़ना होता है। तो जब माइनस, जब यहां पे हाइड्रोजन आके जुड़ जाएगा तो इस कार्बन के बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा। इस O माइनस को कौन हाइड्रोजन देता है? सॉल्वेंट। इस O माइनस को कौन हाइड्रोजन देता है? सॉल्वेंट। तो वहां से हाइड्रोजन आके ड्यूटेरियम आएगा, तो मेरे प्यारे दोस्त ये ओडी बन जाएगा। देख लीजिए आंसर, इस कार्बन पे हाइड्रोजन जुड़ा है और ओडी जुड़ा है, इस कार्बन पे हाइड्रोजन जुड़ा है और ओडी जुड़ा है, देख लीजिए आंसर एकदम परफेक्ट, ठीक है। यहां ये बेटा एसबीडी, एसबीडी क्या होता है? अगर एसबीएच होता तो H माइनस रिलीज करता, एसबीडी है तो D माइनस रिलीज करेगा। इन दिस केस एसबीडी के केस में बेटा यहां पे D माइनस रिलीज करेगा और यहां पे हाइड्रोजन की जगह ड्यूटेरियम आ जाएगा और डबल बॉन्ड वो कहां कन्वर्ट हो जाएगा? O माइनस में। इस O माइनस को कौन देता है? हाइड्रोजन, सॉल्वेंट। तो बेटा सॉल्वेंट का H प्लस आके जुड़ जाएगा क्या? अरे देखो वहां समझ आए तो, अरे देख लो इस कार्बन पे ड्यूटेरियम और OH जुड़ा हुआ है, देख लो इस कार्बन पे ड्यूटेरियम और OH जुड़ा हुआ है, देख लो आपके सामने आंसर है, क्लियर है ना? ठीक है, नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पे आते हैं दोस्त, ये वाली कहानी मैंने लास्ट पॉइंट लिखाया था LAH में। LAH अपने सिनामिक बॉन्ड को रिड्यूस करता है और अपना SBH कंजुगेटेड बॉन्ड को रिड्यूस करता है। क्या ये आपको सिनामिक बॉन्ड दिख रहा है? सिनामिक डबल बॉन्ड दिख रहा है क्या आपको? सिनामिक अल्कीन, तो इसको रिड्यूस कर देगा LAH। यह जो हमारा LAH है इसको रिड्यूस कर देगा, ये हमारा सिनामिक बॉन्ड है, सिनामिक डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर देगा कौन? LAH। और ध्यान रखें एल्डिहाइड भी है तो उसको भी रिड्यूस करेगा, एल्डिहाइड को अल्कोहल, तो ये तो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, ये बन जाएगा PH CH2 CH2, फिर ये बन जाएगा CH2OH। देख लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, एग्जैक्टली सेम कंपाउंड, यस। लेकिन LAH इस बॉन्ड को रिड्यूस नहीं कर पाएगा, क्यों? क्योंकि ये सिनामिक डबल बॉन्ड नहीं है, तो ये तो ऐसा का ऐसा रह जाएगा। लेकिन हाँ एल्डिहाइड को अल्कोहल में तो बनाएगा ही सही, एल्डिहाइड को अल्कोहल में तो बनाएगा ही सही।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Om absolutely correct, Ira, Krishna, Akanksha, Tanu, Shiva, Dinesh, absolutely सही चल रहा है। नेक्स्ट अमाइड में आइए। अभी अभी मैंने बोला था कि एलएएच में, एलएएच में अगर कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड हो तो अल्कोहल में रिड्यूस हो जाएगा, लेकिन अगर गलती से नाइट्रोजन घुस गया तो अमाइन बना देना। अगर कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड दिख जाए तो अल्कोहल बना देते थे, लेकिन अगर नाइट्रोजन गलती से घुस जाए तो अमाइन बना देना। आइए अमाइन बना के दिखा देता हूं बेटा। यहां पे नाइट्रोजन दिख गया, या तो, या तो कार्बन के साथ नाइट्रोजन बॉन्डेड हो, या तो कार्बन के साथ ऑक्सीजन भी हो और नाइट्रोजन भी हो। उन दोनों केसेस में आपको क्या बनाना है? अमाइन। इन दोनों केसेस में आपको क्या बनाना है? अमाइन। यही लिखा हुआ है। इफ फंक्शनल ग्रुप कार्बन और ऑक्सीजन का है तो आपको अल्कोहल बनाना है, अगर नाइट्रोजन के साथ है तो भी अमाइन बनाना है, अगर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों के साथ है तो भी अमाइन बनाना है। तो देखिए ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों के साथ है, अमाइन बनाना है। छोड़िए इसका कहानी, अमाइड है ना, अमाइड का रिडक्शन करके आप अमाइन बनाइए, खत्म कहानी, आगे बढ़िए, खत्म कहानी, आगे बढ़िए। अमाइड का कहानी अमाइन, ठीक है। नेक्स्ट एसिड है, अच्छा छोड़िए, यहां पे आइए। अगर मैं इसी को एसबीएच देता हूं तो, अगर मैं इसी को एसबीएच देता हूं तो, अगर मैं सोडियम बोरोहाइड्रेट, भाई रिएक्शन ही नहीं करेगा क्योंकि एसबीएच केवल तीन चीजों से रिएक्ट करता है, अल्डिहाइड, कीटोन और acid halide, this is no reaction. Next आ जाते हैं, फटाफट इसका आंसर दीजिए बेटा। ये क्या है मेरे पास? एसिड, और एसिड एलएच से रिएक्ट कर जाएगा क्योंकि कार्बन ऑक्सीजन वाला है ना, तो क्या करेगा? सबको रिड्यूस कर देता है एलएच एक्सेप्ट अल्कोहल। तो बेटा एसिड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, देख लीजिए कार्बन ऑक्सीजन वाला है तो अल्कोहल। एसबीएच दोस्त, एसबीएच रिएक्शन करेगा ही नहीं क्योंकि तीन से ही रिएक्शन करता है। वो कौन है? अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड। इससे रिएक्शन नहीं करेगा, देयर इज नो रिएक्शन। कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ सकते हैं। देख लो बेटा ये कहानी, यहां कार्बन और नाइट्रोजन वाला है तो क्या बनेगा? अगर कार्बन ऑक्सीजन होता है तो अल्कोहल, कार्बन नाइट्रोजन होता है तो अमाइन, अगर कार्बन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होता है तो भी अमाइन। ये कार्बन और नाइट्रोजन वाला केस है तो अमाइन तो बनेगा ही ना। तो दो, एक आर है और एक कार्बन है तो आर एन एच टू, देख लो भाई आर है, एक कार्बन है और नाइट्रोजन का एन एच टू, इसमें कुछ रटना ही नहीं है ना। कार्बन ऑक्सीजन है तो अल्कोहल, कार्बन नाइट्रोजन है तो अमाइन, कार्बन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है तो भी अमाइन, खत्म कहानी। और सिनामिक डबल बॉन्ड को करता है रिड्यूस, बाकी किसी को रिड्यूस नहीं करता। अल्कोहल छोड़ के बाद बाकी सबको रिड्यूस कर देता है। नेक्स्ट, ये आपके पास क्वेश्चन आ चुका है आपके ए आई I am S के अंदर, करिएगा थोड़ा।
नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, यहां आइएगा तो दोस्त ये क्या आपको LAH से रिएक्शन करना है, पहले ऊपर वाला का बात कर रहे हैं, तो LAH ऑब्वियस है कि एल्डिहाइड से रिएक्शन करेगा, भाई अल्कोहल छोड़ के सबसे रिएक्शन रिएक्शन करेगा, तो इसको भी रिड्यूस करेगा। LAH एस्टर को भी रिड्यूस करेगा, अल्कोहल छोड़ के सबसे रिएक्शन करेगा। उसी तरह इसको भी अमाइन में कन्वर्ट करेगा, उसी तरह ये कीटोन है इसको भी रिएक्शन करेगा। तो बेटा ये वाला जो है उसको अल्कोहल बना देगा, ये वाला जो है उसको अल्कोहल बना देगा, ये वाला जो है अगेन कार्बन ऑक्सीजन है तो अल्कोहल बना देगा, लेकिन इसको अमाइन में कन्वर्ट कर देगा, NH2 में कन्वर्ट कर देगा। तो कार्बन और NH2 के साथ देख लीजिए, अब LAH का प्रोडक्ट मैं आपको बना के बताता हूं। बेटा यहां पे CH2OH लग जाएगा, यहां पे CNH2 लग जाएगा, यहां पे CH2OH लग जाएगा, यहां पे कार्बन मिथाइल और CH2OH लग जाएगा। देख लीजिए भाई, ये भी रिएक्शन किया LAH से, ये भी रिएक्शन किया, देख लीजिए CH2OH, अल्डिहाइड का भी CH2OH, नाइट्राइल का कार्बन विथ NH2, नाइट्राइल या साइनाइड का कार्बन विथ NH2। यहां देखिए कीटोन है तो 2 डिग्री अल्कोहल, कीटोन है तो बेटा 2 डिग्री अल्कोहल। अच्छा, यही चीज अगर मैं SBH से रिएक्ट कराऊं तो क्या होगा? यही चीज अगर मैं SBH से रिएक्ट, बेटा SBH से केवल तीन रिएक्शन देते हैं, अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड। मेरे प्यारे दोस्त SBH से कौन कौन रिएक्शन देगा? ग्रीन से मार्क कर रहा हूं। SBH से रिएक्शन देगा मेरे प्यारे दोस्त, SBH से रिएक्शन देगा वो होगा मेरा अल्डिहाइड, वो होगा मेरा कीटोन, और बाकी कोई SBH से रिएक्शन नहीं करेगा। अगर यहां पे तीन ही से तो रिएक्शन करता है, अल्डिहाइड, कीटोन और एसिड हैलाइड से, तो यही दोनों रिएक्शन देंगे, बाद बाकी सेम रह जाएंगे। SBH में ये दोनों सेम रह जाएंगे, ये दोनों रिएक्ट कर जाएंगे। तो देखना बेटा इसका अल्कोहल कन्वर्ट हो जाएगा, इसका इसका वन डिग्री अल्कोहल, इसका टू डिग्री अल्कोहल, इसका CH2OH और यहां पे कार्बन से OH जुड़ जाएगा, फाइनल, दैट्स इट. ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़िए, देख लीजिए केवल यहीं पे चेंज हुआ है, बात बाकी कहीं चेंज नहीं हुआ है। आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट इस कहानी पे आइए, क्वेश्चन आइए, फटाफट करिए। क्वेश्चन जितना करेंगे उतना ही सही रहेगा, फटाफट क्वेश्चन करिए। यहां पे आते हैं दोस्त LAH। अरे भाई एसिड हैलाइड है तो क्या करेगा, कार्बन ऑक्सीजन है ना, तो CH2OH में कन्वर्ट कर देगा। कार्बन OH लगा दो यहां पे, खत्म कहानी। कार्बन OH लगा दो यहां पे, खत्म कहानी। अब आते हैं SBH से। SBH से एसिड हैलाइड रिएक्शन करता है कि नहीं? करता है। SBH से हैलोजन रिएक्शन करता है तो फिर से अगेन सेम प्रोडक्ट बना देगा, फिर से अगेन इसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। देख लीजिए अल्कोहल में कन्वर्ट हो गया क्या। SBH का full form, very good. SBH का फुल फॉर्म इज मेरे प्यारे दोस्त sodium, this is boro and this is hydride.
सबसे पहला आज का स्टार्टिंग यहीं से किया था दोस्त। नेक्स्ट रोजनमंड रिडक्शन, अरे कल ही पढ़ा है रोजनमंड के बारे में, H2PD BaSO4, कल ही पढ़ा है रोजनमंड के बारे में। रोजनमंड क्या है? H2PD and BaSO4 poison catalyst, H2PD BaSO4 poison catalyst. ये क्या करता है? H2PD BaSO4 partial reduction. ये क्या करता है? H2PD BaSO4 partial reduction करता है, ठीक है ना, ये पार्शियल रिडक्शन करता है रोजनमंड, ठीक है, बिल्कुल सही। एल्डिहाइड, वाओ दैट्स ग्रेट, इसको एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेगा और रोजनमंड एल्डिहाइड तक ही रोक देता है, उसके बाद अल्कोहल में कन्वर्ट करने नहीं देता है। तो देखिएगा इसका एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया, वाओ ग्रेट, कल का याद है आपको, दैट्स अमेजिंग। फिर आते हैं H2 निकल में। अब H2 निकल क्या करता था कल? H2 निकल क्या करता था? सारा का सारा कन्वर्ट कर देगा ये वापस अल्कोहल के अंदर। रोजनमंड कल था और लिंडलार्स कैटलिस्ट था, दो था, रोजनमंड कैटलिस्ट और लिंडलार्स कैटलिस्ट, ये दोनों पार्शियल रिडक्शन करते थे, एल्डिहाइड पे जाकर रोक देंगे, लेकिन बाद बाकी सारे कंप्लीट रिडक्शन देते थे। नेक्स्ट यहां आ जाइए, अब मैंने H2 निकल आपको करा दिया है, रोजनमंड करा दिया, मेंडियस करा दिया, स्टीफन करा दिया, कल कराए थे, LAH करा दिया, SBH करा दिया। इसके बाहर एग्जाम में क्वेश्चन आ ही नहीं सकता। और जिस दिन NEET 2021 का पेपर आएगा मैं सेम वीडियो प्ले करूंगा, इसके बाहर से क्वेश्चन निकाल के दिखा देना मुझे। आगे बढ़ते हैं दोस्त, डाइबल एच की बात करते हैं। डाइबल एच, ये डाइबल एच क्या है? कई जगह डाइबल लिखा होगा, कई जगह इसको डाइबल एच की जगह डाइबल लिखता होता सिंपल सिंपल, और कई जगह कई बुक्स में इसको डीबा एच भी लिखते हैं, डीबा एच भी लिखते हैं, एल नहीं लिखते उसमें, उसका मैं लॉजिक बता रहा हूं। ये डाइबल का फुल फॉर्म क्या है? ये डाइबल का फुल फॉर्म क्या है, आइए समझते हैं। DIBAL is D for di, D for di, I for iso, B for butyl, A for aluminium and H for hydride. कई जगह इसको डाइबल लिखा जाता है सिंपल, कई जगह इसको डाइबल एच लिखा जाता है, और कई जगह इसको डीबा एच लिखा जाता है, जिसमें एल्यूमिनियम का ए एल गायब कर लिया जाता है, ठीक है ना। ए एल क्या है आपके पास? एल्यूमिनियम का ए एल है, एल ए गायब कर, एल्यूमिनियम का ए एल गायब कर दिया जाता है, तो डीबा एच भी हो जाता है, ठीक है, यस। अब देखना, अब देखना मेरे प्यारे दोस्त, डाइबल एच का मतलब होता है वही जो रिड्यूसिंग एजेंट है, वही जो एच माइनस देगा। It is similar like metal hydride. भाई एल्यूमिनियम से हाइड्रोजन जुड़ा है ना, एल्यूमिनियम क्या है मेरे पास? एल्यूमिनियम क्या है मेरे पास? मेटल ही तो है, और मेटल हाइड्राइड ही तो है ये। और आइसोब्यूटाइल क्या होता है? आइसोब्यूटाइल स्ट्रक्चर आपका यही तो होता है, आइसोब्यूटाइल स्ट्रक्चर।
ये आइसोब्यूटाइल स्ट्रक्चर यही तो है, आइसोब्यूटाइल स्ट्रक्चर यही तो आपने देखा है, ठीक है ना। तो डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, इसी को बोला जाता है डाइबल एच। ये डाइबल एच भी सेम काम करता है जैसे LAH और SBH करता है, H माइनस देना, H माइनस देना, दैट्स इट। अब डाइबल एच को अलग से क्यों पढ़ रहे हैं, उसकी कुछ खास बात है, मैं बताता हूं आपको। डाइबल एच को अलग से क्यों पढ़ते हैं, उसकी कोई खास बात है, क्योंकि ये रोजनमंड की तरह पार्शियल रिडक्शन देता है। ये रोजनमंड की तरह पार्शियल रिडक्शन देता है। ये अगेन अल्कोहल में ना रिड्यूस करके एल्डिहाइड में ही छोड़ देगा। किसको किसको रिड्यूस करता है? सीएन को और एसिड डेरिवेटिव्स को। आगे क्वेश्चन करके बताते हैं। डाइबल एच का पहला example, reduction of ester to aldehyde. मैंने बोला ना, यह पार्शियल रिडक्शन करेगा, अल्कोहल में कन्वर्ट नहीं होने देगा। एल्डिहाइड के प्रिपरेशन रिएक्शन में भी इसको पढ़ाते हैं, मैं आपको यहां पढ़ा रहा हूं। डाइबल एच क्या करता है, आपके पास एस्टर हो, अगर मैं यहां पे एल एच डाल देता तो क्या होता भाई, सीधा सीधा अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता। लेकिन डाइबल एच डाला है तो पार्शियल रिडक्शन होगा, और पार्शियल रिडक्शन होगा तो मेरे प्यारे दोस्त ये कहां कन्वर्ट हो जाएगा, एल्डिहाइड में, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। देख लीजिए। और डाइबल एच की जो टेम्परेचर होती है वो बहुत ही लो होती है। डाइबल एच का जो टेम्परेचर है वो बहुत ही लो है, और वहां पे हेक्सेन इस्तेमाल किया जाता है। बस ध्यान रखने के लिए अच्छा है, बाकी सिंपल सिंपल डाइबल एच लिखा मिलेगा आपको एग्जाम में, और टेम्परेचर बहुत लो होता है, ठीक है। ये पार्शियल रिडक्शन करता है, दैट्स इट। इसका कोई मैकेनिज्म आपके इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये ध्यान रखना है डाइबल एच पार्शियल रिडक्शन। जैसे आपके पास सीएन है, अगेन डाइबल एच दिखाओगे तो ये पार्शियली रिड्यूस करेगा, और पार्शियल रिड्यूस करके ये सीधा एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है ना। यस, एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा। एल्डिहाइड बनाने के लिए उसमें हाइड्रोलिसिस वगैरह इस्तेमाल करते हैं, वो छोड़िए उतना आगे नहीं। नेक्स्ट, यहां तक हो गया। अब आते हैं बेटा ब्लैंक रिडक्शन। ब्लैंक रिडक्शन क्या होता है, सुनिए। ब्लैंक रिडक्शन क्या होता है, मेटल प्लस एसिड लिखा है क्या, मेटल प्लस एसिड या मेटल प्लस बेस, ठीक है ना। चलिए ठीक है, मेटल प्लस एसिड। आइए, ब्लैंक रिडक्शन क्या होता है, मेरे पास अगर मान लीजिए ये सारे हैं, और मेटल प्लस एसिड और मेटल प्लस बेस क्या करते हैं भाई, आपको कार्बन फैमिली में मैंने बता रखा है कि अगर कोई मेटल एसिड से रिएक्शन करे तो क्या देगा, और अगर कोई मेटल बेस से रिएक्शन करे तो क्या देगा। भाई मेटल अगर एसिड से रिएक्शन करता है तब भी आपको H2 गैस रिलीज होता है, मेटल बेस से रिएक्शन करता है तब भी आपको H2 गैस रिलीज करता है। याद है ये कॉन्सेप्ट? याद है ये कॉन्सेप्ट? यस बेटा, वहां पे कुछ भी नहीं करना है, अल्डिहाइड बनाना है आपको। बस पहला वाला एग्जांपल ध्यान रखिए, दो ही एग्जांपल ध्यान रखेंगे उसी से सारा हो जाएगा डाइबल एच का।
नेक्स्ट आइए बेटा, यहां पे भी H2 release होगा क्या? मेटल प्लस एसिड हो या मेटल प्लस बेस लिखा हो, आपके पास H, वो रिलीज हो जाएगा क्या H2? और H2 release हो जाएगा तो H minus यहां पे जुड़ जाएगा, और H minus जुड़ेगा तो रिडक्शन हो जाएगा। एल्डिहाइड का रिडक्शन अल्कोहल के अंदर। यहां पे देखिए CN, cyanide का C और N है तो अमाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। यहां पे देखिए दोस्त एस्टर है, C और O है तो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। और अल्कोहल में कन्वर्ट करने के लिए ये अलग, अल्कोहल में कन्वर्ट करने के लिए ये वाला पार्ट अलग और ये वाला पार्ट अलग होगा, क्योंकि ये लिविंग ग्रुप की तरह लीव करेगा ना। तो दोस्त ये अल्कोहल एक अलग बनेगा एस्टर में और ये वाला अल्कोहल आपको अलग बनेगा एस्टर में। सारे एस्टर में ऐसे ही करना है आपको, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ गए तो देखिएगा metal plus acid metal plus base क्या करते हैं, H2 release करते हैं और H2 add करके रिडक्शन हो जाता है यहाँ पे। तो एल्डिहाइड का अल्कोहल, साइनाइड का अमाइन और देखा एस्टर का फिर से अल्कोहल। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, यस। चलिए अब आते हैं दोस्त यहां पे अगेन मेटल प्लस एसिड डाला हो या मेटल प्लस बेस डाला हो तो क्या करेंगे आप? अगेन मेरे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, LAH की तरह सोचिए, एग्जैक्टली सेम LAH है ये, ठीक है। आपके पास मेटल प्लस एसिड हो, मेटल प्लस बेस हो, क्या करेगा, H2 दे देगा। H2 देने के साथ ही ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। देख लीजिए कार्बोक्सिलिक एसिड कहां कन्वर्ट हो जाएगा, अल्कोहल के अंदर। यहां देखिए अगेन आपके पास कीटोन है, 2 डिग्री अल्कोहल में रिड्यूस हो जाएगा। कीटोन कहां रिड्यूस हो जाएगा, 2 डिग्री अल्कोहल में रिड्यूस हो जाएगा। देख लीजिए, समझ गए, it is similar like LAH, nothing else. चलिए अब आते हैं आपके पास ये लास्ट के चार रिडक्शन, लास्ट के, अभी आपको पता भी नहीं चला, Oxidation Reduction चैप्टर में हमने कम से कम 50 से 60 नेम रिएक्शंस करें, 50 टू 60 पेजेस पलट के देखना, ठीक है, यस। आगे बढ़ते हैं दोस्त, वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन की बात पहले कर लेते हैं। वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन की बात हम पहले कर लेते हैं। वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन ये दोनों और दोनों हम लोग ऑलरेडी हाइड्रोकार्बन में पढ़ रखे हैं। वापस एक बार देखते हैं, ये एल्डिहाइड और कीटोन से, एल्डिहाइड या फिर कीटोन पे ही ये एक्ट करते हैं, कोई कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर एसिड डेरिवेटिव पे एक्ट नहीं करेगा। देखिएगा वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन की हम बात करते हैं। देखिए अभी तक, अभी तक हमने क्या किया, कार्बोनिल कंपाउंड को कहां पे ले गए, कार्बोनिल कंपाउंड को मैं अल्कोहल में रिड्यूस करा दिया। अभी तक मैंने यही तो पढ़ा है, चाहे LAH हो, चाहे स्टीफन हो, चाहे मेंडियस हो, चाहे कोई भी रिडक्शन हमने करी, उसमें सिंपल हमने कार्बोनिल से अल्कोहल में रिडक्शन करा, या फिर फाइनली अमाइन में रिडक्शन करा, या फिर डाइबल एच वगैरह टाइप, या फिर किसके टाइप, रोजनमंड या लिंडलार्स की हेल्प से मैंने अल्डिहाइड पे रोक दिया इसको। तो फाइनल प्रोडक्ट या पार्शियल रिडक्शन से हमारा अल्डिहाइड बन रहा है, पार, पार्शियल रिडक्शन से हमारा अल्डिहाइड बन रहा है, लेकिन फाइनली हमारे पास अल्कोहल और अमाइन बन रहा है। अभी तक हमने वो वाले प्रोसेस पढ़े ही नहीं जिसमें कार्बोनिल से एल्केन बनाया जा सके। तो वो ये सारे प्रोसेस हैं जो सीधा कार्बोनिल से एल्केन बना देते हैं, सीधा कार्बोनिल से एल्केन बना देते हैं। सो अब हम पढ़ने जा रहे हैं कार्बोनिल से एल्केन बनाने का प्रोसेस। गौर से सुनिए, गौर से समझिए और अच्छा अच्छा लगेगा आपको। ये जो वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन है, ये दोनों किसके लिए वैलिड है? ये दोनों बेटा एल्डिहाइड एंड कीटोन के लिए वैलिड है। वुल्फ किश्नर और क्लीमेंसन है, ये दोनों एल्डिहाइड और कीटोन के लिए वैलिड है। ठीक, अब आइए एल्डिहाइड कैसे और क्लीमेंसन कैसे। एल्डिहाइड क्या होता है और क्लीमेंसन कैसे क्या होता है, याद रखिए भाई। एल्डिहाइड और कीटोन को शॉर्ट फॉर्म में मैं लिख रहा हूं एके, that means Akshay Kumar. क्या लिख रहा हूं? अक्षय कुमार। अब देखिएगा अक्षय कुमार का एके मतलब एल्डिहाइड कीटोन, अक्षय कुमार का जंग होगा, अक्षय कुमार की लड़ाई होगी, अक्षय कुमार का जंग होगा, एल्डिहाइड कीटोन का जंग होगा। किससे? एल्डिहाइड कीटोन का जंग होगा। और उस लड़ाई में, जंग में, लड़ाई में किसी ने एसिड फेंक दिया, किसी ने भाई साहब एसिड फेंक दिया। उस लड़ाई में किसी ने एसिड फेंक दिया, समझ रहे हो? लड़ाई बहुत ही खूनी खेल रूप ले चुका है, that means उसमें एसिड अटैक हो गया। लड़ाई हुआ तो उस लड़ाई में हमने एसिड अटैक देख लिया, और एसिड भी भाई साहब बहुत ही खतरनाक acid, that means concentrated HCl इस्तेमाल कर लिया। ठीक है, तो ये होता है आपके पास क्या? ये होता है आपके पास क्लीमेंसन रिडक्शन। ये होता है आपके पास क्लीमेंसन रिडक्शन। ये क्या आप बता रहे हो, थोड़ा खुल के बताओ, आपके दिमाग में ये आ रहा ना बेटा, क्लीमेंसन रिडक्शन यही होता है। क्लीमेंसन रिडक्शन के लिए अपन इस्तेमाल करते हैं अल्डिहाइड और कीटोन के लिए इस्तेमाल होगा। एक ए का मतलब अल्डिहाइड एंड कीटोन के लिए इस्तेमाल होगा। दूसरा जंग होगा, that means इसमें जिंक इस्तेमाल होता है, होगा that means Hg इस्तेमाल होता है। एसिड अटैक मतलब इसमें कंसंट्रेटेड HCl हम इस्तेमाल करते हैं। और अल्डिहाइड और कीटोन पे जब एसिड अटैक होगा तो अल्डिहाइड और फाइनल प्रोडक्ट क्या आएगा? तो अल्डिहाइड का ऑक्सीजन जल जाएगा, क्योंकि एसिड अटैक जब एसिड फेंका जाएगा तो जल जाएगा ना, अल्डिहाइड का ऑक्सीजन जल जाएगा, बर्न हो जाएगा। ठीक है, कीटोन का ऑक्सीजन बर्न हो जाएगा। समझ में आ गया? वुल्फ किश्नर हो या क्लीमेंसन हो मेरे प्यारे दोस्त, जिंक एचजी कंसंट्रेटेड HCl से क्या होगा? क्लीमेंसन हो जाएगा। अब आते हैं वुल्फ किश्नर।
अब ये अक्षय कुमार है ना, अब ये अक्षय कुमार बेटा मूवीज वगैरह करते हैं, अक्षय कुमार में मूवीज वगैरह होती है, बॉलीवुड मूवीज, और बॉलीवुड मूवीज में बेटा आजकल थोड़ा सा समझ रहे हो ना, वो वाली सीन्स भी होती है। किस्नर, आप समझ गए होंगे, मैं नाम नहीं ले रहा हूं बट समझदार के लिए इशारा काफी है, ठीक है। तो अक्षय कुमार की मूवी में मान लो ये वाली सीन है, इमरान हाशमी टाइप, तो क्या होगा कि इनको हाइजीन मेंटेन करना पड़ता है। कभी किसी मूवी में किसी कोई सीन है, कभी किसी मूवी में कोई सीन है, तो बेटा यहां पे हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा। अक्षय कुमार को हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा, नहीं तो भाई बीमारी उमारी हो सकती है यार, हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा। और हाइजीन मेंटेन करने के लिए वो कहां रहते हैं? बस के अंदर, वैनिटी वैन, बस, ठीक है ना, बस के अंदर। तो देखिएगा अक्षय कुमार हाइड्राजीन अगर हो आपके पास, हाइजीन मतलब हाइड्राजीन, वो भी बेस के अंदर, तो फिर आपके पास क्या होगा? अगेन अल्डिहाइड कीटोन का, अगेन अल्डिहाइड कीटोन का ऑक्सीजन जल जाएगा, अगेन अल्डिहाइड एंड कीटोन का ऑक्सीजन जल जाएगा, मतलब ऑक्सीजन जला देना है, गायब कर देना है। अभी फाइनल प्रोडक्ट बना के दिखाऊंगा, याद हो गया होगा, याद हो गया होगा आपको उल्फ किश्नर और क्लेमेंसन आपको याद हो गया होगा यहां से। आइए आगे बढ़ते हैं। उल्फ किश्नर क्या कहता है, इसमें नाम में ही सब कुछ छुपा हुआ है दोस्त, इसके नाम में ही सब कुछ छुपा हुआ है। देखिएगा उल्फ किश्नर, ओके, तो याद आना चाहिए उल्फ किश्नर और क्लेमेंसन तो अक्षय कुमार की कहानी है, अल्डिहाइड कीटोन की कहानी है। तो भाई साहब जब ये सीन करना पड़ेगा तो हाइजीन मेंटेन करना पड़ेगा, तो किश्नर में हाइजीन मेंटेन करना है हाइड्राजीन, और वो भी वैनिटी वैन बस में। और ध्यान रखें हीटिंग तो होती ही है, चाहे उल्फ किश्नर हो चाहे क्लेमेंसन हो, जलाना है तो हीटिंग तो करनी पड़ेगी। बहुत अच्छी बात, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि अगर आपके पास क्या हो, अल्डिहाइड हो या कीटोन हो, उसको जलाया गया है, हीट किया गया है, कहां पे? बेस सॉल्यूशन में, बस मतलब बेस, हाइड्राजीन हाइजीन, ठीक है ना। तो जो कार्बोनिल ग्रुप है, ये जो सीओ है, यहां से ऑक्सीजन गायब हो जाएगा, मतलब ये मिथाइलिन में कन्वर्ट हो जाएगा। आपने क्या किया, इस कार्बन से ये ऑक्सीजन को गायब कर दिया। देखिए ऑक्सीजन को छुपा दीजिए तो वही मिल रहा है क्या? यस, तो ऑक्सीजन को छुपाने के बाद वही मिल रहा है। तो ये है मेरे पास उल्फ किश्नर रिडक्शन, कोई दिक्कत नहीं है। ये है मेरे पास उल्फ किश्नर रिडक्शन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आगे बढ़ सकते हैं। यहां पे क्या होता है दोस्त, जब मैंने आपको मैकेनिज्म पढ़ाया था तो वहां मैंने आपको ऑलरेडी ये सब बता दिया था। ध्यान रख लेंगे कि कार्बनाइन इंटरमीडिएट फॉर्म होता है, उल्फ किश्नर में कार्बनाइन इंटरमीडिएट फॉर्म होता है, और यही अगर क्लीमेंसन की बात करूं तो कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट फॉर्म होता है। नेक्स्ट, क्लीमेंसन की बात करूं तो अक्षय कुमार का चाहे अल्डिहाइड हो चाहे कीटोन हो, जंग होगा, और जंग में एसिड अटैक हो जाएगा, और एसिड अटैक होगा तो ऑक्सीजन जल जाएगा। देखिए ऑक्सीजन छुपा दो तो मिल जाएगा, आपको कुछ करना ही नहीं है, अल्डिहाइड कीटोन का ऑक्सीजन गायब कर देना है, जला देना है ऑक्सीजन अल्डिहाइड कीटोन का, that's it. Your Clemmensen and Wolff Kishner इतना ही है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा यहां पे कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट, अगर किश्नर हो तो नेगेटिव चीज है ना, कार्बन आयन बनेगा। किश्नर हो नेगेटिव चीज है, खराब चीज है, that means carbon ion बनेगा, और नहीं हो तो लड़ाई बड़ाई कार्बोकेटाइन हो गया है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं, ड्रॉबैक्स ऑफ क्लीमेंसन, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। क्लीमेंसन का कुछ ड्रॉबैक होता है। अगर OH है, क्लीमेंसन में हम बेटा HCl इस्तेमाल कर रहे हैं, कंसंट्रेटेड वो भी, ठीक है ना, कंसंट्रेटेड HCl इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सुनिएगा कि अगर मेरे पास OH है ना तो Cl उस OH को रिप्लेस कर देगा, अगर मेरे पास OR होगा तो Cl उस OR को रिप्लेस कर देगा, अगर मेरे पास एसिटल होगा तो वहां भी बेटा OR होता है तो उसको भी रिप्लेस करेगा। क्यों? क्योंकि एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, यहां पे एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा। अगर मेरे पास कीटल है तो वहां भी, अगर मेरे पास एल्कीन है तो वहां भी ये रिएक्शन कर देगा, एल्कीन में एडिशन रिएक्शन कर देगा, ठीक है ना, H plus और Cl minus add हो जाएगा। तो क्लीमेंसन की ये खास बात है कि ये एसिड बेस रिएक्शन कर जाता है या फिर एडिशन रिएक्शन कर जाता है, तो ये सारे अगर हो तो फिर आपको क्लीमेंसन ना करा के उल्फ किश्नर पे ध्यान देना चाहिए। तो फिर क्लीमेंसन ना करा के उल्फ किश्नर पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उल्फ किश्नर ऐसा नहीं करता। क्यों? क्योंकि उल्फ किश्नर में हम बेस लेते हैं। नेक्स्ट आइए, वो क्वेश्चन में आपको समझ आ जाएगा। जैसे ऊपर क्या है आपके पास, जंग होगा, जंग होगा that means Clemmensen reduction, और हाइजीन है तो किश्नर, हाइजीन है तो उल्फ किश्नर रिएक्शन। ऊपर कराना है, देखो प्रोडक्ट तो मैं बड़ा आसानी से लिख दूंगा आपका, प्रोडक्ट के लिए तो कोई दिक्कत, दिक्कत ही नहीं है, ऑक्सीजन गायब करना है। तो भाई जब ऑक्सीजन गायब करोगे तो आंसर आ गया ना भाई, चाहे अल्डिहाइड हो चाहे कीटोन हो, ऑक्सीजन गायब करना है, चाहे उल्फ किश्नर हो चाहे बेटा आपके पास क्लीमेंसन रिडक्शन हो, ऑक्सीजन गायब करिए, आंसर आ जाएगा। तो दोनों का आंसर सेम आएगा ना, क्योंकि दोनों में तो ऑक्सीजन ही गायब करना है, दोनों का आंसर सेम आने वाला है। कुछ करना ही नहीं है ज्यादा, दिमाग ज्यादा मत लगाइए, घुटना में दिमाग है, घुटना लगा लीजिए। यहां पे यही बेटा, ये है क्लीमेंसन रिडक्शन और ये है उल्फ किश्नर रिडक्शन, आपके पास प्रोडक्ट आ गया, ठीक है। नेक्स्ट आइए, ये क्या है आपके पास, हाइड्रा हाइजीन, हाइजीन मतलब किश्नर, मतलब उल्फ किश्नर रिएक्शन करा रहा है। उल्फ किश्नर रिएक्शन कैसे होता है दोस्त? ऑक्सीजन गायब कर दीजिए, खत्म। अल्डिहाइड और कीटोन पे ही रिएक्शन करता है, गलती से अल्कोहल पे रिएक्शन मत करा दे, ठीक है। और यहां पे OH है तो OH OH का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, देख लीजिए भाई, इसको गायब करना है, सिंपल, कहानी खत्म।
कोई कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट बेटा यहां पे क्या है, क्लीमेंसन है क्या, जंग होगा तो क्या होगा क्लीमेंसन में दोस्त, यहां देखिए क्या Cl minus है तो इस OH को Cl replace कर देगा। अगर आपके पास OH हो, अगर आपके पास OR हो, अगर आपके पास एसिटल हो, अगर आपके पास कीटल हो, अगर आपके पास डबल बॉन्ड हो, तो वो सारे रिएक्शन दे देते हैं क्लीमेंसन से। तो OH के जगह Cl भी रिप्लेस हो जाएगा दोस्त, OH के जगह Cl भी रिप्लेस हो जाएगा। ध्यान रखें मैकेनिज्म में मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है। और ये तो गायब होगा ही सही, और ये तो गायब होगा ही सही, कोई दिक्कत नहीं है। यस, क्लीमेंसन में खासा ध्यान रखना है, OH, OR, acetal, ketal and double bond. Next, ये मेरे पास क्लीमेंसन रिडक्शन है और ये हाइजीन है, that means hydrazine, that means Wolff Kishner reduction. फटाफट करिए, आइए दोस्त, इसमें कुछ करना ही नहीं है ना आपको, एक प्रोडक्ट तो पता ही है, डबल बॉन्ड गायब करिए प्रोडक्ट आ जाएगा। लेकिन क्लीमेंसन में ध्यान रखना है, क्लीमेंसन में ध्यान रखोगे कि डबल बॉन्ड पे एडिशन हो जाता है, डबल बॉन्ड पे एडिशन हो जाता है, ध्यान रखेंगे तो डबल बॉन्ड पे बेटा देखिए Cl add हो गया, यहां पे हाइड्रोजन ऐड करा दोगे, यहां पे Cl add करा दोगे HCl में, ठीक है। यस, यहां पे हाइड्रोजन ऐड करा दोगे, यहां पे Cl add करा दोगे, तो यहां पे आ जाएगा आपके पास क्लीमेंसन। क्लीमेंसन में थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए, बात बाकी वुल्फ किश्नर में तो कुछ करना ही नहीं है, गायब करिए प्रोडक्ट आ जाएगा, ऑक्सीजन जला दो प्रोडक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट आइए मेरे प्यारे दोस्त, find the correct reagent for the following conversion. मेरे को ये से ये बनाना है। अच्छा देखो इसमें क्या करना है आपको, सिंपल ये गायब, सही बना है ना, यहां ऐसे भी आएगा, ठीक है ना। हाँ सिंपल ये ऑक्सीजन ही तो गायब करना है, ध्यान रखें ऑक्सीजन ही गायब करना है, डबल बॉन्ड से रिएक्शन नहीं कराना है। क्लीमेंसन होगा तो डबल बॉन्ड से रिएक्शन कर जाएगा, that means आपको हाइजीन और वुल्फ किश्नर लेना पड़ेगा। बिल्कुल सही है, यस। LAH से क्या होगा, LAH से क्या होगा, अरे ये कीटोन है अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कीटोन है टू डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता। NIH, NiH2 से क्या होगा, अगेन कीटोन है टू डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता, राइट, यस। तो यहां पे इससे वही प्रोडक्ट बनेगा, that means आपको वुल्फ किश्नर रिडक्शन करानी पड़ेगी, WKR। Next answer C. Next आगे बढ़ते हैं, ये आपके पास क्वेश्चन है, फटाफट करिएगा। पांच मेंबर रिंग में अरेंजमेंट होगा, कहां भैया रिंग कहां बना दिया मैंने? अच्छा अरेंजमेंट तो तब होगा ना जब कार्बोकेटाइन वगैरह बनेगा। अच्छा कहां पांच मेंबर रिंग में भैया रीअरेंजमेंट करा दिया तुमने, कहीं नहीं। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट आइए। सर बंगाली है क्या? वाह वाह, बंगाली में इतना ही आता है, आमी तो तुम आमी तोके भालोबासी, ऐसे ही कुछ है ना, उतना ही आता मेरे को, आमी तोके भालोबासी, हाँ यही होता है शायद, आमी तोके भालोबासी, इतना ही मेरे को पता है, अब गलत है सही है, I don't know, ठीक है। हाँ यार क्या यार क्या चल रहा है चैट में आप लोग, अरे यार thank you Sasmita, thank you so much, thank you so much, thank you, ठीक है, यस। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहां पे आइए, Z N H G H C L, ये क्या है आपके पास, क्लीमेंसन रिडक्शन है क्या? और क्लीमेंसन रिडक्शन क्या करेगा, इस कीटोन का ऑक्सीजन गायब कर देगा। क्लीमेंसन रिडक्शन क्या करेगा, इस कीटोन का ऑक्सीजन गायब कर देगा। सिमिलरली जो Cl है यहां पे जाके ऐड हो जाएगा, सिमिलरली जो Cl है HCl जाके ऐड हो जाएगा यहां पे, यस देख लीजिए। अच्छा ये अगेन इस OH को भी तो रिप्लेस करेगा, अगेन इस OH को भी तो रिप्लेस करेगा, तो कई कई चीजें हो गई बेटा, ये ऑक्सीजन गायब हो जाएगा, उसके बाद यहां पे एडिशन हो जाएगा इस पे, और इस OH को Cl replace कर देगा। खत्म कहानी, यस खत्म कहानी, देख लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, LAH क्या होता है दोस्त, रिडक्ट, रिड्यूसिंग एजेंट होता है, वो तो सबको पता है। क्या करता है, इसको अल्कोहल बनाएगा, इस वाले को अल्कोहल बनाएगा दोस्त, इस वाले को अल्कोहल बनाएगा वो। और LAH डबल बॉन्ड को क्या करता है, LAH का डबल बॉन्ड से क्या रिलेशन है, LAH सिनामिक बॉन्ड को रिड्यूस करता है, डबल बॉन्ड को नहीं। नेक्स्ट, डबल बॉन्ड को भी गायब कर दिया क्या, LAH सिनामिक बॉन्ड को रिड्यूस करता है, डबल बॉन्ड को नहीं, ठीक है ना, क्लियर है, यस। नेक्स्ट यहां पे आते हैं Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction क्या करता है बेटा, वुल्फ किश्नर रिडक्शन इसको गायब करेगा, ऑक्सीजन खा जाएगा यहां पे, और बात बाकी किसी से वुल्फ किश्नर बड़ा सीधा है बेटा, वुल्फ किश्नर बड़ा सीधा है, किसी से कोई मतलब नहीं होता, ठीक है ना। तो आप समझ सकते हैं बात बाकी वैसा का वैसा रहेगा, बस ऑक्सीजन गायब हो जाएगा। ओके सो हम ओके सॉरी, ठीक है, मतलब obviously I love my students, इसमें क्या दिक्कत है, तो आमी तुम्हाके भालोबासी बोल सकते हैं ऐसे, कोई दिक्कत नहीं है। हो कर रहे हैं ऐसे ऐसे कर रहे हैं, अरे भैया वही मतलब नहीं होता, इधर आओ गंदे लोग। H2 plus निकल की बात कर लेते हैं। H2 plus निकल दोस्त इसको अल्केन कन्वर्ट करेगा, इसको अल्कोहल कन्वर्ट करेगा, that's it. H2 plus nickel इसको अल्केन कन्वर्ट करेगा, इसको अल्कोहल कन्वर्ट करेगा, दैट्स इट।
बोलो, आओ यहां पे आओ। Again we have Clemmensen reduction, CR मतलब क्लेमेंसन रिडक्शन जिसमें ZnHg HCl और हीट हो रहा हो। यहां पे आइएगा दोस्त, ये कीटोन है, यहां से सीधा सीधा ये ऑक्सीजन गायब कर देगा, क्लेमेंसन रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसका क्यों नहीं कुछ हुआ भाई? क्लेमेंसन केवल अल्डिहाइड कीटोन से होता है, acid and acid derivative do not react. Clemmensen केवल अल्डिहाइड कीटोन पे होता है, एसिड एंड एसिड डेरिवेटिव कोई रिडक्शन कोई रिएक्शन नहीं देगा। सिमिलरली वुल्फ किश्नर की भी बात करो तो वो भी वही प्रोडक्ट देगा, इस डबल बॉन्ड ओ को गायब कर देगा, उसको भी एसिड से कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट यहां पे आइए मेरे प्यारे दोस्त, ये रहा कहानी। अब क्लेमेंसन करिए, वुल्फ किश्नर करिए। क्लेमेंसन करेंगे डबल बॉन्ड ओ गायब हो जाएगा, क्लेमेंसन करेंगे डबल बॉन्ड ओ गायब हो जाएगा, क्लियर है? यस। और ये Cl के जगह है, क्लेमेंसन में तो Cl ही होता है, Cl की जगह Cl ही रहेगा दोस्त। क्लेमेंसन में HCl use करते हैं ना, तो Cl की जगह Cl ही रहेगा। लेकिन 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 थोड़ा सा यहां पे गौर फरमाना है आपको, थोड़ा सा यहां पे गौर फरमाना है। ये हो गया वुल्फ किश्नर। देखिए वुल्फ किश्नर में क्या होगा बेटा, वुल्फ किश्नर में आपके पास ये होगा, वुल्फ किश्नर में मैंने आपको बताया कि कार्बनाइन इंटरमीडिएट बनेगा, और जब कार्बनाइन बनेगा तो वो यहां आएगा और Cl को लिविंग ग्रुप की तरह लीव करा देगा। कार्बनाइन इंटरमीडिएट बनेगा और जो यहां आएगा उसको डबल बॉन्ड बना के Cl को लिविंग ग्रुप की तरह लीव करा देगा, ठीक है। नेक्स्ट मोजिंगो, भाई मोजिंगो में <clears throat> मोजिंगो और मोगैम्बो एकदम सही सही लग रहा है क्या आपको? मिलता जुलता लग रहा है क्या? मोजिंगो हो मोगैम्बो हो, ये मिलता जुलता लग रहा है क्या? यस। तो आपका मोजिंगो मोगैम्बो ये सेम ही है। ऑक्सीजन का जानी दुश्मन मोजिंगो, अच्छा वो तो रेड फास्फोरस है, चाहिए। सुनिए क्या करेगा ये, ये क्या करेगा, चाहे आपके पास अल्डिहाइड हो चाहे आपके पास कीटोन हो, मोजिंगो रिडक्शन क्या होता है, डाईथायोल, ठीक है ना, डायोल होता है जब दो OH लगा हो, लेकिन यहां पे SH लगा हो तो इसके लिए मैं डाईथायोल बोल रहा हूं। Dithiol plus H2 nickel, dithiol plus H2 nickel क्या देता है मेरे प्यारे दोस्त? Mozingo reduction. Dithiol plus H2 nickel क्या देता है मेरे पास? Mozingo reduction. तो देखिए कहानी आगे यहीं पे बन गया आपके पास, ये कहानी खत्म हो जाएगी डबल बॉन्ड हो और ये रिड्यूस हो जाएगा RCH3। Dithiol plus H2 निकलिए, अलग से आपको मोजिंगो दिख जाएगा। Similar like Wolff Kishner and Clemmensen. देखिए ये यहां पे गायब हो जाएगा, आरसीएस थ्री में कन्वर्ट हो गया। सिमिलरली यहां से गायब हो गया, RCH2R में कन्वर्ट हो गया। कुछ करना ही नहीं है, डबल बॉन्ड हटाना है, H2 जोड़ना है, डबल बॉन्ड हटाना है, हाइड्रोजन जोड़ना है। तो देखिए इसके पास कहानी ये बन गया, <clears throat> कोई दिक्कत ही नहीं है। Dithiol plus H2 nickel, this is Mozingo, dithiol plus H2 nickel and heat तो होगा ही सही ना, छोड़िए उसकी। नेक्स्ट आ जाते हैं, इसकी कहानी बड़ी सिंपल है दोस्त, कहानी बड़ी सिंपल है, देख लीजिए। और डाईथायोल वापस रिलीज भी हो जाता है, ठीक है, यस, ये हो गया आपके पास मोजिंगो। अब आते हैं दोस्त रेड फास्फोरस एचआई के ऊपर। रेड फास्फोरस एचआई क्या होता है? रेड फास्फोरस एचआई ऑक्सीजन का दुश्मन, ऑक्सीजन का जानी दुश्मन, जहां जहां ऑक्सीजन वो बॉन्ड को तोड़ देता है। देखिए रेड फास्फोरस एचआई क्या करेगा, ये बॉन्ड को तोड़ देगा, और ये बॉन्ड तोड़ देगा, क्या बनेगा, आरएच, अल्कोहल बन जाएगा। भाई ऑक्सीजन को मोगैम्बो कर देगा, ऑक्सीजन के गायब कर देगा मेरे पास मेरे दोस्त, क्या बन जाएगा, आरएच। सिमिलरली हमारे ऑक्सीजन के बॉन्ड तोड़ देगा, देखिए आरएच बन गया क्या पहला वाला में, यस। सिमिलरली ये भी आरएच और इधर से ये भी आरएच, तो 2 mole of RH. Similarly oxygen वाला बॉन्ड तोड़ देगा तो क्या बनेगा, R C H two R H, R C H three मतलब एक कार्बन के साथ। तो बड़ा ही सिंपल है ये कहानी कि ऑक्सीजन आपको हटाते जाना है, प्रोडक्ट बनाते जाना है। ऑक्सीजन आपके पास बॉन्ड तोड़िए, ऑक्सीजन हटेगा बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो आरएच इधर से, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो आरएच राइट हैंड साइड से। सिमिलरली ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटेगा तो आरसीएच थ्री, कोई दिक्कत नहीं है, यस। यहां पे देखिए रेड फास्फोरस एचआई की इतने सारे एग्जांपल है। ऑक्सीजन वाले बॉन्ड तोड़ना है आपको, सिंपल। देखिए ये वाला ऑक्सीजन वाला बॉन्ड तोड़ेंगे तो ये बन गया R C H two C H three. ये ऑक्सीजन वाला बॉन्ड तोड़ेंगे तो क्या होगा, ऑक्सीजन वाला बॉन्ड ये वाला तोड़ेंगे, ये वाला तोड़ेंगे तो क्या होगा मेरे प्यारे दोस्त, आर सी एच थ्री। यहां पे देखिए आर सी एच, तीन बॉन्ड तोड़े ना तो तीन हाइड्रोजन लगाओगे ना तो आर सी एच थ्री और इधर से आर, आर एच। भाई यहां से तीन बॉन्ड तोड़े हैं तो लेफ्ट हैंड साइड से R C H three, right hand side से एक बॉन्ड तोड़े हैं तो आर एच। बोलो हां समझ आया तो। नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्त ऑक्सीजन वाले सारे बॉन्ड तोड़ दीजिए, मेरे प्यारे दोस्त ऑक्सीजन वाले सारे बॉन्ड तोड़ दीजिए। यहां से तीन बॉन्ड तोड़े हैं तो तीन हाइड्रोजन जोड़ेंगे, राइट हैंड साइड से भी तीन बॉन्ड तोड़े हैं तो तीन हाइड्रोजन जोड़ेंगे, R C S three, two mole of R C S three. कोई दिक्कत, अरे क्या हो गया सोहम, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट यहां पे आइए, रेड फास्फोरस एचआई की बात कर लेते हैं। सारे ऑक्सीजन के बॉन्ड तोड़ दीजिए, तीन बॉन्ड तोड़े हैं तो तीन हाइड्रोजन आरसीएस थ्री, ठीक है ना, यस। प्रोटेक्टिव ग्रुप रिएक्शन वो अलग है दोस्त, प्रोटेक्टिव इज समथिंग डिफरेंट जो कि नीट में नहीं है, ठीक है ना पृथ्वीराज, उसके लिए आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। प्रोटेक्टिव के लिए, प्रोटेक्टिव क्या होता है कि दो ऑक्सीजन है, no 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 no, बिल्कुल मत पड़िए उस चक्कर में। Dithiol plus H two nickel is Mozingo, it is not, उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मैं एक इक्विवेलेंट मोजिंगो लूं तो वो प्रोटेक्टिव हो जाता है, बिल्कुल ही गलत कॉन्सेप्ट लिए हुए हो, ठीक है। चलिए रेड फास्फोरस एच डबल बॉन्ड हो, दो हाइड्रोजन जोड़ हटाना है, अल्केन बन जाएगा। नेक्स्ट यहां पे क्या होगा, ऑक्सीजन टूट जाएगा, यहां से ऑक्सीजन गायब हो जाएगा। देखो साइक्लोहेक्सेन, ऑक्सीजन हटाते जाइए, हाइड्रोजन जोड़ते जाइए। रेड फास्फोरस एचआई ऑक्सीजन का जानी दुश्मन।
यहां पे आइए, रेड फास्फोरस HI ऑक्सीजन का जानी दुश्मन, रेड फास्फोरस HI ऑक्सीजन का जानी दुश्मन, तो ये सारे हटा देगा यहां से। ये साइक्लोहेक्सेन बनाते आया, लेकिन एक कार्बन है तो ये वाला बॉन्ड तोड़ेगा, ये मिथाइल रह जाएगा यहां पे, एक कार्बन यहां रह जाएगा, दैट मींस यहां पे मिथाइल रह जाएगा, ठीक है, दैट मींस ये बन जाएगा आपके पास। ऑक्सीजन गायब कराइए और आपके पास वहां पे मिथाइल बनाते चला जाएगा। नेक्स्ट कहानी ये है बेटा, ऑक्सीजन है, बॉन्ड तोड़िए, बॉन्ड तोड़िए, बॉन्ड तोड़िए, बॉन्ड तोड़िए, बॉन्ड तोड़िए, ये भी बॉन्ड तोड़िए ऊपर, तो यहां पे मिथाइल, यहां पे भी मिथाइल, एक बॉन्ड तोड़ा है, CH2 है, एक हाइड्रोजन मिथाइल आ जाएगा, यहां पे भी CH3 आ जाएगा, यहां OH हटके H आ जाएगा, OH हटके H, OH हटके H, OH हटके H, सारे OH हट जाएंगे, हाइड्रोजन बन जाएंगे, ठीक है ना। ये आपके जेईई मेंस में क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। रेड फास्फोरस HI ऑक्सीजन का जानी दुश्मन, जहां भी ऑक्सीजन है बॉन्ड तोड़ दो, हाइड्रोजन लगा दो, OH ऑक्सीजन हटाओ हाइड्रोजन लगाओ, ऑक्सीजन हटाओ हाइड्रोजन लगाओ, यही कॉन्सेप्ट लगाना है। नेक्स्ट इसमें आइए, नेक्स्ट इसमें आइए बेटा, यहां पे LAH है, LAH इसको अल्कोहल कन्वर्ट कर देगा क्या? अगेन इसको भी अल्कोहल कन्वर्ट कर देगा क्या? एल्डिहाइड है। अगेन इसको अभी अल्कोहल कन्वर्ट कर देगा क्या? कीटोन है। लेकिन LAH अल्कोहल से रिएक्ट नहीं कर पाएगा। आइए, बाकी सब जगह अल्कोहल कन्वर्ट कर दिया है, इसको कोई छेड़छाड़ नहीं कर पाया। जिंक HgHCl, क्या ये क्लीमेंसन रिडक्शन है? अगर क्लीमेंसन रिडक्शन है तो अल्डिहाइड और कीटोन से रिएक्शन करेगा। अगर क्लीमेंसन रिडक्शन है तो अल्डिहाइड से और कीटोन से रिएक्ट करेगा। बाबा सिटी मार रहे तो, तो यहां पे भी ये क्या ऑक्सीजन गायब कर देगा और यहां पे भी ऑक्सीजन गायब कर देगा, देख लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, ऑक्सीजन ही गायब किया है। लेकिन HCl है तो OH को नहीं बख्शेगा। H, OH और HCl देख लीजिए बेटा एसिड बेस रिएक्शन करके मानेगा। नेक्स्ट ये है मेरे पास उल्फ किश्नर। उल्फ किश्नर केवल और केवल अल्डिहाइड कीटोन पे ध्यान है इसका, केवल और केवल अल्डिहाइड कीटोन, OH को भी कोई छेड़छाड़ नहीं करेगा। लेकिन यहां आओ रेड फास्फोरस HI, तो सारे ऑक्सीजन वाले बॉन्ड तोड़ो और अल्केन बना दो, सारे ऑक्सीजन वाले बॉन्ड तोड़ो अल्केन बना दो। तो देखो बेटा यहां पे CH3 बन जाएगा, अगेन ये भी CH3 बन जाएगा, ये CH2 CH3 बन जाएगा और ये खत्म ही हो जाएगा यहां से, ऑक्सीजन OH हट ही जाएगा। देख लो CH3 CH3 CH2 CH3, oxygen खत्म ही हो गया यहां से, ठीक है। Next find the product, extra question है, find the product. Clemmensen reduction के लिए क्या करोगे? फाइंड द प्रोडक्ट मेरे प्यारे दोस्त, CH3 CH3, find the product CH3 CH3, ये ऑक्सीजन गायब करना है और कुछ नहीं। उल्फ किश्नर में ऑक्सीजन गायब करना है तो प्रोडक्ट इज दिस, देख लो। LAH में ये ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, CH3 CH2OH।
नेक्स्ट H2PdBaSO4, ये क्या है आपके पास? रोजनमंड पार्शियल रिडक्शन, ठीक है ना। अच्छा, रोजनमंड अगर अल्कीन पे लगता है तो सिन एडिशन सिस एल्कीन बनाता है, सिन एडिशन सिस एल्कीन बनाता है, राइट? यस, देख लीजिए सिस एल्कीन बन गया। उसके बाद आता है ये H2, अरे भाई डबल बॉन्ड को सीधा सीधा एल्केन पे रोक देगा, hydrogenation. Red phosphorus HI oxygen गायब कर देगा। नेक्स्ट आइए दोस्त, कॉल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस, CO2 release कराता है without carbon reduction, CO2 release कराता है विदाउट कार्बन, तो इसमें दो कार्बन है तो दो कार्बन वाली आपके पास क्या बन जाएगी? अल्केन। ये क्या है? सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, यहां पे कार्बन का रिडक्शन होता है तो CO2 release कर जाएगा तो एक कार्बन बचेगा मेरे प्यारे दोस्त। उसी तरह ये सोडियम ड्राई ईथर है मेरे प्यारे दोस्त, क्या ये फ्री रेडिकल बनेगा? और दो फ्री रेडिकल आपस में जुड़ के क्या ऐसे प्रोडक्ट बना लेंगे? नेक्स्ट PCl5 क्या जेम डाई हैलाइड बनाता है? PCl5 GeM di halide बनाता है मेरे प्यारे दोस्त, PCl5 GeM di halide बनाता है। आपके पास ये डाई, ये क्या हो गया? मोजेंगो, दिस इज मोजेंगो। क्या करेगा ये? यहां से डबल बॉन्ड ओ को गायब कर ला लेगा। इसके बाहर से क्वेश्चंस नहीं आते हैं और नहीं आते हैं और नहीं आते हैं। बहुत ईमानदारी से हमने पूरी Oxidation Reduction को खत्म किया है। So tomorrow's chapter is carboxylic acid and amine. कल हम बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन स्टार्ट करेंगे। Tomorrow we will start carboxylic acid and amine chapter. कल हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन चैप्टर स्टार्ट, कोई दिक्कत नहीं है। So tomorrow we are going to start carboxylic acid and amine. So it will take again 3 lectures to complete. It will complete again 3 lectures to complete. So वहां पे जाके हम ऑर्गेनिक को फिनिश कर देंगे, ठीक है। यस, बायोमोलिक्यूल्स आप बायोलॉजी में पढ़ चुके हैं, polymers and chemistry in everyday life आप खुद पढ़ेंगे, एनसीईआरटी रीडिंग है, ठीक है। एनसीईआरटी मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है, वो एनसीईआरटी से अपन पढ़ लेंगे, तो वो ठीक है। तो ये लास्ट चैप्टर होगा हमारा ऑर्गेनिक का। देखो ऑर्गेनिक कितना मजेदार है, मतलब अगर आपको रिएक्शंस याद हैं टिप्स पे तो फिर कितना आसान है। मोजिंगो में क्या होता है अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है। उल्फ किश्नर में क्या होता है आपको पता है तो वहां आप मैकेनिज्म से सोचोगे लिखने का, नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो इसी तरह की अगर आप चाहते हैं सिलेक्शन वाली पढ़ाई पढ़ने की, ठीक है, then you can come on plus, ठीक है। Obviously YouTube is more important, मतलब अच्छा है, यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं, बट प्लस पे बहुत अच्छा है, ठीक है। और फिर अगर आप ट्वेंटी, अगर आप क्लास 10 वाले स्टूडेंट हैं या फिर कोई आपके गली मोहल्ले में क्लास 10 में रहता है, तो बेटा इंडिया को ग्रो कराने के लिए ना भला करना पड़ता है, तो आप उनको बता सकते हैं ये बात। उसके बाद बेटा यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ या इलेवेंथ वाले जो हैं, क्लास इलेवेंथ या ट्वेल्थ वाले अगर आपके पास हैं तो फिर आप अगर आप हैं तो फिर आप ये वाली सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। And don't forget to use Bahubali if you want personal guidance, study material, printed study materials, online study materials and मेरे प्यारे दोस्त hybrid model of online. So we have developed, बहुत मेहनत लगा है, चार पांच लोगों की टीम है, बैठी पड़ती है यहाँ पे ऑफिस में, और फिर वो काम होता है, ठीक है। आपके पास daily schedules, calls and different things होती हैं, और एक दो दिन में जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आपके पास हम अप्रोच करते हैं and you will get to know, ठीक है ना। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो दिस इज समथिंग पर्सनल, जो आपके खुद पे ध्यान रखा जाएगा। सो फिर बेटा पर्सनल गाइडेंस आपको यहाँ पे मिलता है और पर्सनल कोच यहाँ पे आपको दे दिया जाता है, ठीक है। So don't forget to subscribe to this channel. अगर आपने वो लाल वाला बटन अभी तक नहीं दबाया है तो उसको दबा दीजिए। उसके बाद मेरे प्यारे दोस्त, दोस्ती तो बहुत जरूरी होती है, ठीक है। और जैसा कि मुझे दिख रहा है कि आप सब लोगों का जो मोटिवेशन है वो इस लेवल पे आ चुका है, इनफैक्ट शाम वाली क्लासेस में तो और ही, ठीक है। चलिए, तो आपसे हमने वादा किया हुआ था कि पूरा इलेवन ट्वेल्थ सब कुछ पढ़ाएंगे, तो हमने संकल्प सीरीज और एवरेज टू टॉपर सीरीज याद है? यस, तो वो ही सीरीज को हम यहाँ पे आपके लिए कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी मैंने आपको एनसीईआरटी हाईलाइट्स लेके आऊंगा, अभी मैं आपको क्रैश कोर्स वन शॉट्स लेके आऊंगा। सो डोंट वरी, केमिस्ट्री का सिलेबस थोड़ा वास्ट होता है, इसीलिए टाइम भी लगता है, स्कोरिंग भी है और आपको मदद भी मिलेगी। मैंने पूरी ईमानदारी से एक भी टॉपिक बिना छोड़े हुए आपको पढ़ाया है, और जो भी चीजें रह गए हैं, जैसे लिक्विड में कॉलिगेटिव रह गया, तो कॉलिगेटिव हम जब रिवीजन में जब पढ़ेंगे ना तो उस समय हम उसको टैकल कर लेंगे, ठीक है। तो जो भी चीजें एक दो टॉपिक इधर उधर रह गए, जैसे ऑप्टिकल मैंने आपको पहले छोड़ दिया था, तो ऑप्टिकल मैंने स्पेशल क्लास पे करा दिया, ठीक है। तो सारा कुछ मैं कवर आपको कर दिया हूं, और वन शॉट्स और एनसीईआरटी हाईलाइट्स भी लेके आऊंगा। Thank you so much for joining the session and don't forget to like, share and subscribe to this channel. Thank you so much. Take care guys. Bye bye.